आशियाना हाउसिंग स्केंडल शेवाज शरीफ सक्स सेकेरिटी हसार पे एहतसाब अदालत में पेश नैप टी मजीद जिस्मानी रिमान की इस्तदा करेगी जुरिशल कॉम्पलिक्स की सेकेरिटी सक्त पुलीस एंटी राइट फोर्स और रेंजोस के एक हजार एहलकार तायूनात एहतसाब अदालत के बाहर लीगी कारकुनों की बड़ी तादात जमा कारकुनों और पुलिस एहलकारों के दर्म्याद जड़पें धकम पेल लीगी कारकनों की अदालत में दाखल होने की कोशिश एहलकारों ने डंडे वरसा दिये वकला और पुलिस में भी तर कलामी हमसा शेबास और ख्वाजा इमरान नजीर अदालत के बाहर मौजूद खावातीन काकुन भी सरापा इतजाज शेबास शरीफ बेकसूर के नारे वजीरियाजम, वजीरियाला और डीजीनैप का गर्चोड नून लीग के सियासी को सियासत को कंट्रोल करने की कोशिशे की जा रही है हर पेशी पर हकूमत का खौफ बढ़ जाता है जितने मर्सी कंटेनर्स लगा ले हकूमत को महगाई का जवाब तेना पड़ेगा रहनमा नून लीग मर्यम औरंग्जेट की लहौट नूस से गुफटगो एक्तसाब अदालत को जाने वाले तमाम रास्ते कंटेनर लगा कर सील एम्यो कॉलेज रोट, लायल माल रोड और सेकेटेरियर चौक से मुरह का रास्ते बंद, चर्च चौक सेकेटेरियर जैन मंदर से एम्यो कॉलेज और चबुर्जी से एम्यो कॉलेज के रास्ते भी सील ट्राफिक का शड़ी तबाव, रास्ते बंद होने से तलबा और शेहरियों को मुश्किलाद दाता दर्बार के सामने पहले मुसाफर खाने की तामीर, बल्डोसर, रोलर, क्रेन और ट्रेक्टरों की मदद से तामीराती काम जारी मनसूबा दो माह में तीन करोड रुपे की लाकत से मुकमल किया जाएगा वजिर्याजम इमरान कान आज दो बजे लहौर पहुंचेंगे रेलवे स्टेशन के सामने मुसाफर खाने का संगे बुनियाथ रखेंगे वजिर्याजम गवनर वजिर्याला और काबीना अराकीन से मुलाकाते भी करेंगे सौरोजा प्लैन और एहतजाद के दुरान होने वाली तोड पोड पर ब्रीफिंग दी जाएगी मुसाफर खाने की तामीर का मनसूबा दरक्तों पर भारी बढ़ गया दाता दर्बार के सामने मुसाफर खाने की तामीर के लिए सात्रा दरक्त काड़ दिये सीनियर वजीर अब्डुल अलिम खान का दरक्तों की कटाई का नोटेस हुकाम से जबाब तला इस्टाबलिश्मेंट ब्रांच ने तरक्की के जौन में शामल 133 डियेस्पी के लिस्ट जारी कर थी फाइनल बोड में 35 डियेस्पी को स्पी के अहड़े पर तरक्कियां दी चाहेंगी और राहमेंट में आप्मी तब्लीगी इस्तमा का तीसरा रोस काफिरों की आमद का स्लसरा जारी सेकेरिटी के सक्त इंतजमात अलमा कराम ने इसलामी तालिमात पर रोच्ट नी डाली